Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics Chemistry मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर Whatsapp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
हेलो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन में पूछा गया है कि क्लींजिंग एक्शन ऑफ सोप कैस का मैकेनिज्म क्या होता है। ओके, तो क्या होता है, जो डर्ट होती है, डर्ट या फिर ग्रीस, उसको रिएक्ट कराया जाता है सोप के साथ। ठीक है, तो क्या होता है, जैसे ये डर्ट है या ग्रीस है, ओके, इसकी रिएक्शन कराई सोप से, और सोप का भी एक्वस सॉल्यूशन लिया जाता है। तो सपोज ये एक्वस मीडियम है और ये डर्ट की रिएक्शन कराई सोप से। अब सोप के दो पार्ट्स होते हैं, एक हाइड्रोफोबिक पार्ट और एक होता है हाइड्रोफिलिक पार्ट। ठीक है, हाइड्रोफोबिक पार्ट होता है वो होता है वाटर हेटिंग पार्ट, और हाइड्रोफिलिक होता है वाटर लविंग पार्ट। ओके, अब जो सोप है, सोप के दो पार्ट्स होते हैं, मैंने जैसे बताया, तो ये इस तरीके से हेड और टेल होती है, ओके, सोप की, लाइक दिस। तो अब जैसे ये डर्ट या ग्रीस है, तो सोप के पार्टिकल्स क्या इस तरीके से अरेंज हो जाते हैं या स्टिक हो जाते हैं डर्ट से, कह सकते हैं, लाइक दिस। ठीक है, ये स्ट्रक्चर कहलाता है मिसेल। अब इस स्ट्रक्चर में क्या है, बाहर क्या है, एक्वस मीडियम, ओके, ये क्या है, डर्ट और ग्रीस। अब बाहर अगर एक्वस मीडियम है तो ये सोप का ये पार्ट कौन सा हो जाएगा, वाटर लविंग, ये हो जाएगा हाइड्रोफिलिक पार्ट, और टेल कौन सी हो जाएगी, हाइड्रोफोबिक पार्ट। ठीक है, अब जब मिसेल फॉर्म हो जाती है तो मिसेल फॉर्म होने के बाद एगिटेशन करना ज़रूरी होता है। एगिटेशन मतलब बीट करना, soaps, जो भी सोप का जो क्लॉथ है या व्हाटएवर जो भी है उसको बीट करना, एगिटेट करना, जिससे क्या होगा, ये मिसेल जो है रिमूव हो जाती है। और मिसेल कैसे रिमूव होती है, वो डर्ट को अपने साथ लेके रिमूव हो जाती है। मिसेल रिमूव हो जाती है जिससे डर्ट भी रिमूव हो जाती है, और ये होता है cleansing action. Okay, thank you.